तो पेड़ द्म का जो रूल कारण में उन फैट्स पेसे हमको उसे फाइंड आउट करना है राइट Now the next one is the producing hypothesis hypothesis का मतलब होता है परिकल्म नाय करना ठीक है अब आपका इतना हसान समझ रहने हैं कि जो समझ्य हमारे पास है हमारे पास हमके बहुत सारे पैट्स को संगरीत दिया है बहुत सारे तत्मों को डुंडा है इसे रिडेटेड पर उसको भी एनलाइज करना उसका इसलेशन करना इस वेरी टिपिकल यह बहुत बहुत मुश्कीर कार्य होता है तो आप हमें किसी दिये रिडेशन को प्रोसेस वाइज आके बढ़ देजा रहे है अब नेक्स के स्टेप का में क्या करता है प्रोडूसिंग, हाइपटिसस, हाइपटिसस का मतलब होता है परिखल बनाए करता है या तो यह में वह सकता है या यह में वह सकता है उसके साथ हमें options को साथ लेकी चलना पड़ता है ठीक है, next one is the observation analysis मतलब कि deciding to do observation analysis whether they are accompanied or not मतलब कि निरिक्ष्टे लेक्ष्टेशन के मात्यम से यह तक्ति निष्टे करना कि वे क्या संबत रूप से संबत है ठीक है, मतलब हमने निरिक्ष्टे लेक्ष्टे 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 लेक्ष Fats and Involvement, 17 Fats analytically which produce the understanding of problematic environment as well ठीक है अब बहुत सारे प्रोब्लम्स की जड़ता है हम बहुत चारे हैं बहुत पाने की कोशिश कर रहे हैं पर अब वो क्या हम इस मातामरण में जिस business environment में हम मतलब survive कर रहे हैं यह सब भी हमें find out करना पड़ता है ठीक है Then Fats and Hypothesis जो Fats हमारे पास है To serve the relation between the Fats and Hypothesis मतलब जो तर्पा हमारे पास है और जो परिज़तना है हमने करी रहे हैं वो क्या आपस में बेद खा रही हैं क्या for camping कर रहे हैं उसे के साथ यह भी हमें find out करना है And then after we make Examine intricate conceptions in the analysis of the problem It means that सबस्या के विस्लेशन में सम्मिले धार्नाओं की चार्च करना ठीक है मतलब जो धार्नाओं हमने बनाई है उनकी चार्च करें कि वो धार्नाओं की इसाथ से हमारे समस्या का लेधार्न प्रॉपर्ली हो रहा है या नहीं हो रहा है Thank you मतलब जचार्नाओं का रहान है सुपवर है सुपवर रहा हो वो टिसस。 एकाज़ जो शाव मतलब जो खी मतलब जो धुझाए